ठीक है, तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? What is exchange rate and how it is determined. क्या पढ़ेंगे हम लोग? What is, बोलो, and how it is determined.
Exchange rate.
Question क्या है? What is
Exchange rate. How it is determined?
exchange rate and how
It is determined.
it is determined. और एग्जाम में कंफर्म आएगा ही आएगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What is exchange rate क्या होता है? किसी को आइडिया exchange Rate क्या होता है? बोलो कोई।
जो करेंसी एक कंट्री के दूसरे कंट्री से जो करेंसी
आपने सुना होगा ना, रोज सुनते हो कि डॉलर का जो वैल्यू है वो एक dollar one dollar is equal to eighty rupees हो गया, फिर one dollar is equal to seventy eight हो गया, फिर सुनते हो कभी one dollar is equal to eighty one हो गया। मतलब रोज न्यूज में देखते हो डॉलर का वैल्यू क्या हो गया, बढ़, मतलब इंक्रीज अप एंड डाउन होता है। तो ये अप एंड डाउन क्यों होता है, क्यों होता है वो हम इस क्वेश्चन में पढ़ेंगे। समझ में आ रहा है? अप एंड डाउन क्यों होता है? तो ये जो exchange Rate है वो है क्या, पहले ये समझेंगे, फिर वो अप एंड डाउन क्यों हो रहा है। वो एक रुपया अस्सी रुपए के बराबर आपने तो बोल दिया, और वो कैसे फिक्स हुआ, डिटरमाइन कैसे हुआ कि one dollar is equal to eighty rupees. तो ये सारी चीजें हम इस क्वेश्चन में समझेंगे कि ये है क्या। तो बेसिकली अगर मैं बोलूं कि exchange Rate का मतलब क्या है, तो सिंपल भाषा में कहा जाए तो कहने का मतलब है one dollar is equal to eighty rupees, right? One dollar is equal to eighty rupees, ये हमारा exchange Rate है। ये हमारा क्या है? Exchange rate. इसी को हम लोग क्या कहते हैं? Exchange rate. तो बेसिकली exchange Rate का मतलब क्या होता है कि the value of one currency in the term of another currency. The value of one currency, एक किसी कंट्री के करेंसी की वैल्यू किसी दूसरे कंट्री के करेंसी की वैल्यू के जो वैल्यू होती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं? Exchange rate. मैंने यहाँ पे लिखा है कि exchange rate is the rate at which one country's currency is exchange for some other currency. मतलब एक कंट्री, जैसे कि एक डॉलर है कितने रुपए के बराबर है? अस्सी रुपए के बराबर है। तो ये एक कंट्री के करेंसी की वैल्यू है और ये भी क्या है, एक कंट्री की करेंसी की वैल्यू है। तो इसकी वैल्यू को हम लोग क्या कर रहे हैं, इसमें एक्सचेंज कर रहे हैं, वो हमारा क्या होता है? Exchange rate. Simple language में देखा जाए तो मैंने यहाँ पे लिखा है it is the value of one currency in the term of another currency. Value of one dollar की वैल्यू कितनी है इंडियन रुपीस में, हम लोग इंडियन है तो इसकी वैल्यू कितनी है? अस्सी रुपया। यही हमारा क्या है? Exchange Rate है। यही हमारा क्या है? Exchange rate. एक डॉलर कितने के बराबर है? अस्सी रुपए के बराबर है। ये हमारा क्या है? Exchange Rate. क्या है हमारा? Exchange rate.
अभी बात आती है ना कि ये डिटर्मिनेशन ऑफ exchange Rate, मतलब ये जो exchange Rate होता है, ये आपने अब सर आपने तो बोल दिया कि एक रुपये एक डॉलर कितने के बराबर है, अस्सी रुपए के बराबर है, पर आपको मालूम कैसे पड़ा? या मेरे को नहीं, टीवी में भी देखते हैं उनको कैसे पता चलता है? तो डिटरमाइन डिटरमाइन करने वाली तो एजेंसी होती है, गवर्नमेंट एजेंसी डिटरमाइन करती है, पर वो भी कैसे पता लगाती होगी? एक है ना, टॉप सीक्रेट्स है, सीक्रेट्स तो नहीं बोल सकते, बेसिक इकोनॉमिक्स नॉलेज है ये, कि वो कैसे फिक्स होता होगा एक डॉलर अस्सी रुपए के बराबर। तो हम उसके लिए देखेंगे यहाँ पे कि determination of exchange rate, determine करना मतलब क्या, फिक्स करना कि एक डॉलर अस्सी रुपए के बराबर है, वो डिटरमाइन कैसे हुआ, उसकी जो वैल्यू है वो फिक्स कैसे की गई। किसी को आइडिया है कुछ, कैसे पता चलता होगा? सुना है कभी किसी ने?
गुड्स एक्सचेंज कर।
हाँ, मतलब रिलेशन तो है, लिटिल बिट रिलेशन है उसका। तो देखो, total force of demand, total force of demand and total force of supply determine the value of exchange rate. क्या बोला मैंने? Total force of demand of foreign currency. अब क्या कह रहा हूं मैं कि total force of demand of foreign currency and total supply of foreign currency is determine the value of exchange rate, is determine the value of exchange rate. तो मैंने यहाँ पे लिखा है कि demand for foreign currency and supply of foreign currency determine करता है कि एक डॉलर कितने रुपए के बराबर होगा। क्या बोला मैंने, फिर से बोलो, demand for foreign currency and supply of foreign currency determine the value of one dollar is equal to eighty rupees और so and so so and so. जरूरी नहीं कि एटी रुपीज में भी कितना भी हो सकता है। हाँ ये ना, समझा आपको? तो अगर आपसे पूछे कोई कि रेट डिटरमाइन कैसे मालूम पड़ता है अपने को, तो हम क्या कहेंगे कि demand for foreign currency and supply of foreign currency determine the value of foreign exchange rate, determine the value of foreign exchange rate. यहां तक सबको क्लियर है? पक्का? कोई डाउट नहीं? अब मैं आगे बढ़ रहा हूं कि डिमांड फॉर foreign currency, जैसे कि अभी हम लोग कौन है, हम लोग कौन है, इंडियन, और ये कौन है,
U S A.
Foreign, ठीक है। तो हम लोग ना इसको हम लोग रिपोर्टिंग कंट्री कहते हैं। क्या कहते हैं?
Reporting.
Economics language में फॉरेन कंट्री यूज करने की जगह पे हम लोग रिपोर्टिंग कंट्री भी यूज कर सकते हैं। क्या कह सकते हैं इसको?
Reporting country.
Reporting country, right है।
Yes sir.
और ये जो इंडिया है उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं? Resident country. अरे हाँ या ना?
Yes sir. Resident.
और इसको होम कंट्री भी कह सकते हैं। अरे बोलो, पक्का ना?
Yes sir.
तो ये समझा आपको कि रिपोर्टिंग कंट्री कौन होता है और रेसिडेंट कंट्री और होम कंट्री कौन होता है। तो हम इंडिया में रह रहे फिलहाल, तो हम क्या कहलाएंगे? रेसिडेंट कंट्री कहलाएंगे या तो होम कंट्री कहलाएंगे। और जो फॉरेन कंट्री जिससे हम तुलना करने वाले हैं, कंपैरिजन करने वाले, वो कौन कहलाएगा?
Reporting.
Report, मतलब यू एस ए वगैरह जो भी है। डॉलर किसका होता है? यू एस ए का ही होता है ना, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। तो हम लोग बात कर रहे थे कि डिमांड फॉर foreign currency. अब हम लोग इंडियन है, तो हमने देखा कि डिटर्मिनेशन ऑफ exchange Rate कैसे होता है? Total force of demand and total force of supply determine the value of exchange rate. तो ये डिमांड फॉर foreign currency क्या है? Demand for foreign currency, अभी जैसे कि मान लो मैं कौन हूं? इंडिया। मैं कौन हूं? इंडिया। मैं कौन हूं? रेसिडेंट कंट्री का हूं। तो मुझे मुझे मतलब कौन? इंडिविजुअल। मुझे मतलब कौन? इंडिविजुअल, या कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हो, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, या कोई प्राइवेट फर्म हो, या कोई और अदर इंस्टीट्यूशन हो, इन सबको जब ये कोई चीज दूसरे कंट्री से इंपोर्ट करेंगे तो इनको पेमेंट करना होगा, हाँ या ना?
Yes. Yes, sir.
जब किसे किसकी बताया मैंने, किसकी किसकी बात की? इंडिविजुअल की बात की,
Government.
Individual हो गया, गवर्नमेंट हो गए, Firm हो गया, Company हो गई,
Firm. Government.
Organization.
Institution हो गया, राइट,
Hmm.
एक्सेट्रा, राइट। तो ये सब जब ये सब जो जितने भी लोग हैं, या इंडिविजुअल बोलो या पर्सन बोलो, व्हाटएवर बोलो, जैसे कि मैं कौन हूं? इंडिविजुअल हूं। तो मैं जब कोई चीज फॉरेन कंट्री से परचेस करूंगा, परचेस करना मतलब इंपोर्ट करूंगा, तो मुझे पेमेंट किस में करना होगा?
Foreign currency.
Foreign currency.
Foreign currency में करना, मतलब डॉलर में करना होगा, राइट।
Yes sir.
तो मैं डिमांड किसका करूंगा? डॉलर का, क्योंकि मुझे पेमेंट किस में करना है? dollars में। तो मैं डिमांड किसका करूंगा? डॉलर का डिमांड करूंगा। That is called demand for foreign currency. समझा आपको मतलब?
Yes sir.
पक्का क्लियर हुआ कि जब कोई भी individual, government, firms, company, institution कोई दूसरे कंट्री से कुछ हायर करेंगे, या मे बी वो सर्विस हो या गुड्स हो या कुछ भी परचेस करेंगे, तो he has to make the payment to the abroad और अदर कंट्री। तो पेमेंट किस फॉर्म में करेगा? डॉलर में करेगा। तो डॉलर का क्या करेगा वो? डिमांड करना पड़ेगा हम लोग को। हम लोग क्या डॉलर, हम गांधी जी देंगे तो लेंगे क्या वो? गांधी जी हमारे टकले हैं, गांधी जी हमारे टकले हैं, और वो डॉलर कैसा है? बड़े बाल वाले। देखे डॉलर कभी? इतने बड़े बड़े बाल है उनके, हीरो की तरह। हमारे गांधी जी के बाल ही नहीं थे, ठीक है। तो गांधी जी तो लेने वाले नहीं है, क्या चाहिए उसके लिए? डॉलर चाहिए।
बड़े वाले
तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं? डिमांड करते हैं। किसका डिमांड करते हैं? foreign currency का, ताकि हम पेमेंट कर सके। समझा आपको इसका मतलब ये पूरे का? उसी तरह Supply of foreign currency,
जब यू एस ए वाला हमसे डिमांड करता है किसी चीज़ की,
हाँ, जब हम किसी चीज को क्या करेंगे, एक्सपोर्ट करेंगे, क्या करेंगे, एक्सपोर्ट।
एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट करें।
मतलब मान लो हमने कोई चीज दूसरे कंट्री को बेचा, तो वो पेमेंट किसमें करेंगे, Foreign currency में ही करेंगे,
Foreign currency.
Foreign currency में करें।
क्योंकि इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन और इंटरनेशनल ट्रेड किसमें होता है, dollars में होते हैं। किसमें होते हैं, dollars में। तो हमको पेमेंट किसमें करेंगे, dollars में। तो अपने पास क्या आएगा, डॉलर आएगा। क्या आएगा, डॉलर। तो यहाँ पे डॉलर आ रहा है और यहाँ पे डॉलर जा रहा है, तो आ, आएगा और जाएगा, यहां से डॉलर जाएगा और यहां से डॉलर आएगा। तो अब मान लो डॉलर आ ही नहीं रहा है, डॉलर इनफ्लो नहीं है डॉलर का, सिर्फ आउटफ्लो है।
हाँ, ये ना।
क्या है, आउटफ्लो। पैसा आ नहीं रहा है, पैसा पैसा सॉरी डॉलर आ नहीं रहा है, डॉलर जा रहा है। तो उस केस में